सर, जो सरकार की ओर से जो फैसला लिया गया, मुख्यमंत्री ने सिफारिश की है राज्यपाल के पास कि आपको बर्खास्त किया जाए तत्काल प्रभाव से, आप इसको कैसे देखते हैं?
हम उनके फैसले का स्वागत करते हैं। मुख्यमंत्री ने जो फैसला लिया बहुत सही फैसला लिया है। जो फैसला इन्होंने सामाजिक न्याय समिति की रिपोर्ट कमेटी बनाई, मुख्यमंत्री जी ने, कमेटी की रिपोर्ट आ गई और कमेटी की रिपोर्ट रद्दी की टोकरी में रख दिए, उसको सिफारिश करने की, लागू करने के लिए समय नहीं है। एक करोड़ सत्तर लाख गरीबों के बच्चे प्राइमरी में पढ़ते हैं, उसमें शिक्षा में सुधार कैसे हो, इस पे जल्दबाजी नहीं है। uttar pradesh एक बड़ा प्रदेश है और गुजरात में शराब बंद है, बिहार में शराब बंद है, uttar pradesh में शराब बंद करने के लिए फुर्सत नहीं है। हम अगर अपने हक की लड़ाई लड़ते हैं, पिछड़ों के छात्रवृत्ति देने के लिए, पिछड़ों के छात्रवृत्ति देने के लिए समय नहीं है। सामान्य वर्ग को छात्रवृत्ति देने के लिए धन है, बजट है, लेकिन पिछड़ों के छात्रवृत्ति देने के लिए सरकार के पास धन नहीं है। अगर उसके लिए लड़ते हैं तो सरकार का विरोध होता है। तो हम तो उनके फैसले का स्वागत करते हैं, लेकिन ये जरूर कहूंगा मुख्यमंत्री जी से कि जितनी तेजी से आपने आज फैसला लिया है, इतनी तेजी से आप सामाजिक न्याय समिति की भी रिपोर्ट लागू कर दीजिएगा। उन राजभर, चौहान, बिंद, केवट, मल्लाह, पाल, प्रजापति, कुम्हार, नाई, बारी, बियार, अर्कवंशी, इन जातियों को भी बच्चों को हिस्सा मिले। छात्रवृत्ति के सवाल पर जितना बजट आप अलाट करते हो सामान्य वर्ग और अनुसूचित को, उतना बजट पिछड़ी जाति को भी अलाट करना। ओम प्रकाश चुप नहीं बैठेगा। हम अपने अधिकार के लिए निकले हैं, अधिकार के लिए लड़ते हैं, लड़ते रहेंगे।
सड़क से विधानसभा तक अभी भी आप लोग का विरोध जारी रहेगा क्या इसको लेकर?
हम विरोध, देखिए सवाल यही, विरोध की बात कहाँ कर रहे हैं? हम अपने अधिकार की बात कर रहे हैं, हम उन गरीब कमजोर की बात कर रहे हैं जिनके बच्चे प्राइमरी स्कूल में पढ़ते हैं। एक लाख छप्पन हजार प्राइमरी स्कूल हैं, एक, एक लाख छप्पन हजार, एक करोड़ सत्तर लाख गरीबों के बच्चे पढ़ते हैं। उन बच्चों के साथ धोखा हो रहा है, अन्याय हो रहा है। तीन लाख पैंसठ हजार पद खाली हैं, उसको भर्ती करने की फुर्सत नहीं। आज जरूरत है उन गरीबों के, जहां नींव है, मकान का नींव ही सबसे बड़ी मजबूती रखता है, लेकिन उन बच्चों के साथ अन्याय हो रहा है, उधर ध्यान नहीं है। आज जो गरीब कमजोर पिछड़े पिछाड़े गए लोग हैं, आज सत्ताईस परसेंट आरक्षण का लाभ दो तीन जातियां उठा रही हैं, इसका खुलासा सामाजिक न्याय समिति ने भी किया। तो आप सबका साथ सबका विकास की बात करते हो तो सबको साथ दो। राजभर को भी मिले, चौहान को मिले, बिंद को मिले, केवट को मिले, मल्लाह को मिले, पाल, प्रजापति, कुम्हार, अर्कवंशी, बारी, बिहार, सबको मिले। इस पे आपके पास समय नहीं है। तो हक के लिए लड़ना अगर गुनाह है तो भाई मैं तो गुनाह बार बार करूंगा, हक के लिए मानूंगा नहीं। पिछड़ी जाति के बच्चों को छात्रवृत्ति के सवाल पे जब बहस करता हूं तो बजट नहीं है, लेकिन अनुसूचित जाति और सामान्य वर्ग के लिए आपके पास बजट है। ये कहां से लोग आए हैं? ये चौवन परसेंट आबादी के लोग कहां जाएंगे? इनका नेता कोई बोले ना बोले पिछड़ों का, लेकिन ओम प्रकाश राजभर तो जरूर बोलेगा भाई।
कुछ दिनों पहले ही आपका एक वीडियो भी वायरल हुआ था जिसमें आप कुछ ज़्यादा बीजेपी को बोल गए थे, कुछ अपशब्दों का भी इस्तेमाल किया। क्या मानते हैं कि ये भी एक वजह रही है?
ऐसा कुछ नहीं, नहीं ये कोई फैक्टर नहीं है, ऐसा कुछ नहीं है। तेरह चौदह अप्रैल की रात को ही ये तय हो गया था, जब मुख्यमंत्री जी ने एकदम दबाव बनाया कि आप हमारी पार्टी से लड़ जाओ। हमने कहा एक सीट आप दे दो, हम अपनी पार्टी से लड़ेंगे, हमारी पार्टी का झंडा डंडा होगा। उन्होंने कहा कि नहीं, आपको हमारी पार्टी से लड़ना है लड़ो, नहीं तो जाओ। उसी दिन तय हो गया था कि नहीं, साथ नहीं रहना है, ये साथ नहीं रखना चाहते हैं। क्योंकि चुनाव था, वोटिंग थी, इस नाते उस दिन नहीं हटा पाए। अब कल वोटिंग हो गई, आज देखिए बात खुल गई।
तो एग्जिट पोल के ठीक बाद ही ऐसा फैसला लिया गया, क्या बीजेपी को आपके बगैर भी यूपी के अंदर अपना भविष्य दिख रहा है?
बिल्कुल भविष्य है, बीजेपी का भविष्य है, सपा बसपा का भविष्य है। अब तो टाइम आएगा तो ना बताएंगे। हम जहां चुनाव लड़े हैं, दुर्भाग्य है कि ये हमको दो महीना पहले बता दिए होते कि हम आपको एक भी सीट नहीं देंगे तो कुछ और परिदृश्य होता। अब तो समय तीन साल का है ना, तीन साल चला जाएगा, अपना जगाया जाएगा अलग कि देखो ये लोग हैं जो तुमको हिस्सा नहीं देना चाहते हैं, तुम उनके पीछे दीवाने हो, तुम उनको वोट देते हो, तुम इनके लिए अपने अधिकार के लिए लड़ो, तुम्हारे बच्चों को वजीफा कैसे मिले इसके लिए थोड़ा आवाज़ लगाओ, सामाजिक न्याय समिति की रिपोर्ट लागू कराने के लिए थोड़ा तेजी करो, गरीबों के बच्चे जो पढ़ रहे हैं प्राइमरी में उसमें शिक्षा में सुधार कैसे, उसके लिए थोड़ा तेजी करो। अब उनके बीच में चल के अलग जगाएंगे, थोड़ा वो भी चिल्लाएंगे।
आगे की राह आपकी क्या रही? क्या सपा बसपा रालो
अरे अकेले पैदा हुए, अकेले पैदा हुए हैं हम, जुड़ुआ भाई नहीं हैं, अकेले। और पार्टी भी बनाए तो सोच विचार के अकेले ही बनाए, फिर अपने लोगों से मंथन चिंतन किए। आज तो करोड़ों लोग हो गए हैं साथ में, कल तक मैं अकेले था, आज तो करोड़ों लोग हो गए हैं। जिसके साथ रण में लड़ने वाले लोग हों, जिसके साथ रण में लड़ने वाला राणा जैसे शक्तिशाली हो, योद्धा, उसको क्या दिक्कत है।
ये मानते हैं बदले की कार्रवाई है बीजेपी की?
सौ प्रतिशत। मैं तो शुरू में कई बार आपसे भी कहा था कि हक मांगना अगर बगावत है तो समझो हम बागी हैं। तो हक के लिए जो बोलेगा उसका तो यही हसर होना ही है। तो हम तो वो तो जानते थे, उसमें कोई दिक्कत नहीं, सब बढ़िया है।